पुराणों के अनुसार भागी साली पुर्सों के नव लच्छड दोस्तों आपको जानकर हैरानी होगी कि महिलाओं की तरह पुर्सों के भी कुछ ऐसे लच्छड होते हैं जो उनके बारे में बहुत कुछ बताते हैं आप पुर्सों के शरीर की बनावट और हाव भाव को देखकर सभी कुछ फता लगा सकते हैं तो चलिए दोस्तों जानते हैं कि पुर्सों में कौन कौन से लच्छड होते हैं सबसे पहले हम पूर्षों के शरीर के उन भागों निशानों के वारे में जो आपके जीवन में धन से शंबंदित होता है साथ ही हम आपको यह भी बताएंगे कि जिन पूर्षों की छाती पर बाल होते हैं साथ्रों के अन्शार आखिर इसका अर्थ क्या होता है धन की जरूरस सबको होता है फिर चाहिए गरीब हो या अमीर हो धन की वगर न धर्म किया जा सकता है और नहीं भूखे इंसान की भूख को सांत किया जा सकता है यानि कि आपके भागे में धनवान होना लिखा है या नहीं पुराणों में इसकी बहुत ही अधिक महत्तों बताए गए हैं ऐसे में आपके भागे में धनवान होना लिखा है या नहीं आईए जानते हैं पूर्सों के उन अंगों यानिकी निसानों के बारे में जो आपको भाग्यशाली होने का शंकेत देते हैं तो दोस्तों देर ना करते हुए वीडियो को सुरू करते हैं लेकिन अगर आप लोग इस चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सस्क्राइब कर ले वीडियो को लाइक कर ले यहां हर रोज नौलस से भरपूर एक नई वीडियो देखने को मिलती है चलिए दोस्तों जानते हैं कि कौन सी वह लच्छर हैं नमबर वन जिन पूर्सों की जंग लंबी मोटी और मार्सल यानि भरी हुई होती है वी भाग्ये का साथ प्राप्त करते हैं मजबूत चंद वाले पूरुष धन और सभी सुख प्राप्त करने वाले होते हैं नमबर दो जिस पूरुष के पैर कोमल मांसर यानि भरे हुए रक्त वड यानि लाल रंग के होते हैं और उनके शरीर पसीनेशे रहित होते हैं वे सभी सुख सुविधा प्राप्त करने वाले होते हैं ऐसे लोग बहुत ही आराम का जीवन प्यतीत करते हैं नमबर तेन सास्त्रों के अनुशार जिस पूर्षों की हथेली की बीचों बीच तिल होता है तो ऐसे लोगों के बारे में कहा जाता है कि उन्हीं वाहन सुख और समाज में खूब मान सम्मान प्राप्त होता है साथ ही ऐसे लोगों के पास पैसों की भी कमी नहीं होती है नमबर चार सास्त्रों के अनुशार जिस पूरुष की गर्दन छोटी और शामानी होती है ऐसे गर्दन वाले लोग धनवान होते हैं और जीवन में कई उपलब्धिया हासिल करते हैं नमबर पाँच यद किसी पूरुष के पैर में तरजनी उंगली यानि अंगूठे के पास वाली उंगली अंगूठे से बड़ी दिखाई देती है तू ऐसे प्यक्ति सुख प्राप्त करने वाले होते हैं नमबर च्छ जिस पूरुष की पीठ कच्छुए की पीठ के आकार की तरह होती है वह धनवान और भागिसाली होता है नमबर साथ जिस पूरुष की नाभी गहरी और गोल है तो वह सभी सुख प्राप्त करता है नमबर आठ यद किसी पूरुष के पैरों में सबसे छोटी ओली अंगूठे से बड़ी है तो ऐसे लोग बहुत धनी होते हैं तो दोस्तों चलिए जान लेते हैं जिन पूरुष की छाती पर बाल होते हैं क्या इसका मतलब होता है नमबर नव जिन पूरुष के छाती पर बाल होते हैं वह अन्य पूरुष की तूलना में अधिक दिमाग वाले होते हैं दोस्तु आपको जानकर हैरानी होगी कि छाती पर बाल वाले पूरुसों को महिलाएं भी बहुत पशंद करती है क्योंकि यह पूरुस रिष्टा निभाने में भी पीछे नहीं हटते। छाती पर बाल वाले पूरुस बहुत ही मेहनती होते हैं और कभी किसी को धोखा नहीं देते हैं। जो कि उनके जीवन के लिए बहुत ही उपयोगी होती है। इसलिए मेरा आपसे निवीदन है कि वीडियो को लाइक और सेयर करें। साथ में ही हमारे चैनल को सस्क्राइब करना ना भूले जिससे आपको ऐसी ही नौलेज से भरी वीडियो हर रोज देखने को मिलती रहे। मिलते हैं अगली वीडियो में और कुछ नया शीकते हैं।